यह है लेमन शेड इसके उपर एपलीक वर्क हो रखा है पिंक और लेमन को कॉम्बिनेशन है यह देखिए इसका इक बरिया पासिव वर्क देखेगा बहुत दर नीटली वर्क हो रखा वाउज दर चुल दर रही है अपलीक वर्क में है और इसका बॉटम है इसके उपर भी वर्क हो रखा है अपलीक वर्क में और इसकी जो बॉटम है यह पिंक कलर मैंगी और इसका जो वर्क है वो लेमन शेड में हो रखा है इसकी बॉटम से आप पैंट ब्लाजो या सल्वार इन तीनों में साब कुछ भी बनवा सकते हैं और इसकी जो विर्थ है वो भी पूरी रहेगी देखिए पूरी विर्थ रहेगी इसकी यह जो आप डुपट्टे पर यह वर्क देख पा रहे हैं यह कॉटन और कोटा डोरिया पर बहुत ज़ा अराम सो जाता है बड़ शिफॉन में जो इसका फैब्रित है डुपट्टे का यह बहुत ज़ा चैलेंगिंग होता है और हमारे जो कालीगर होते हैं यहां पर आप नीचे भी देख सकते हैं इसका पूरा ही रिवर खो रखा है और देखे किती ज़ादा मेहनत लगी कि यह शिफॉन में है पैब्रिक अगर आपको अच्छा लगा तो इसका स्क्रीन शॉट भीच के हमें वाट्सेप पर देख सकते हैं इस पर पूरा हेवी वर्क हो रखा है फूल पत्ती वर्क और यह इसकी स्लीव्स है और यह इसकी स्लीव्स है इसमें प्लेन बॉटम आती है कॉटन की यह दिखिए इसकी बॉटम है यह और इसकी जो बॉटम है वो प्यॉर कॉटन में है यह यहाँ पर आप देख सकते हैं शिफॉन पर छोटे-छोटे बूटे दे रखे हैं ऐसे देखिए इसका ओल ओवर व्यू है यह प्यॉर कैमरिक कॉटन में वर्ख हो रखा है इस वर्ख को अंगूरी जाल कहते हैं यह पूर पूरा हेवी वर्ख है वाइट के ऊपर यह मल्टी कलर हैं यह देखिए इसकी बॉटम भी इसी में है रनेंग में है वाइट कलर में और इसके पर मल्टी कलर का वर्ख हो रखा है फुल हेवी वर्ख है यह यह और कैमरे कोटन है यह और इसका दूपट्टा है सुल्दर सा हवी वर्ख के साथ यह देखिए यह इसके किनारी है यह और इसका पूर पूरा ओलोवर दीव है जाओ मुझान के समयाओ मुझा लट जपटा मुझा यह यह और यह